हेलो दोस्तों, दोस्तों हम सभी को पता है कि आज से पटवारी जाम की स्टार्टिंग हो गई है 9 दिसम्बर में और जिनका भी फर्स शिप्ट का एक्जाम था वो एक्जाम देने गए हैं मगर दोस्तों एक्जाम का जो रिव्यू है क्यूस्टेंस कौन-कौन सा रहे हैं वो अभी कहीं से भी हमें मिलनी पा रहे हैं उसका रिजन यह है दोस्तों की आज फर्स शिप्ट में टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई है ठीक है तो इसके कांड क्या है बहुत समझ से आ गई है बच्चों का बायोमेट्रिक थम इंप्रिंसर नहीं मिल पा रहा है और इसलिए हमें अभी कुछ भी अपडेट प्रसन के उपर किस तरह के प्रसन आ रहे हैं एक्जाम में ठीक है और कौन से से कितने मांक्स के आ रहे हैं जो बहुत बड़ा डाउड था किस लेवल का एक्जाम आ रहा है तो यह सब चीजे हम आपको जरूर बताएंगे जैसी हम हमारे पास कोई भी अपडेट इसके बारे में मिलेगी ठीक है बट अभी दोस्तों हमें नहीं मिल पा रहा है उसका रीजन यही है कि टेकनिकल प्रॉबलम क्योंकि भूपाल इंदौर गॉलियर में मेरी बात हुई है कुछ दोस्तों से तो उनका भी यही कहना है कि एक्जाम सेंटर्स में द घंटी का निसान होगा बेल आइकाउन होगा उसको प्रिस कर दें इससे दोस्तों मैं जो भी अपडेट तुरंत लेकर कि आऊंगा प्रस्णों के उपर एजाम रिव्यू के उपर तो वह आपको मिल जाएगा ठेक है तो आप कॉम्पेशन अड़ा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों क्योंकि मैं सबसे पहले आपको फर्स्ट कोशिश करूंगा सारे प्रस्ण आपको मैं प्रवाइड करा सकूं साथ में दोस्तों मेरी आप लोग रिक्स्ट है कि प्लीज आप लोग अगर इजाम हो गया है तो मुझे कमेंट बॉक्स पे या मेरे ग्रॉप में जुड़े हैं तो उनको तुम्हें खासतर प्रिक्विस्ट करना चाहूंगा वो मुझे मैसेज जरूर करेंटी है तो दोस्तों थैंक्स फर वाचिंग